आपको याद होगा Honor ने Honor 9i लॉंच किया था और आज उन्होंने Honor 9n इंडिया में लॉंच कर दिया है। अगर आप Honor 9i और 9n को कंपार करेंगे तो 9n में जो बैटरी कपासिटी है उसमें थोड़ी सी कटवती की गई है और जो मेकापिक्सल है उसमें भी थोड़ा सा फेर बदल किया गया है। वैसे बाकी सारे स्पेसिफिकेशन्स सेम हैं एक चीज को छोड़के नॉच तो ये जो Honor 9n है इसमें आपको नॉच स्टाइल डिस्प्ले मिलता है। इस वीडियो में मैं इसके अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ और आपको इस हैंसेट के खास फीचर के बारे में नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए बेल आइकन को भी एनेबल कर दीजिए ये है Honor 9n का बॉक्स पैक और यहां पर MRP प्राइस तो कटा हुआ है लेकिन जो स्पेसिफिकेशन्स है वो आपको बॉ Honor 9i के कंपरिजिन में 9n में थोड़ा सा जो स्पेसिफिकेशन्स है उसमें फेर बतल किया गया है सबसे वड़ी खास बात यह है कि यह जो 9n स्मार्टफोन है इसमें आपको नौच स्टाइल डिस्पली मिलता है चलिए इसके इंबॉक्सिंग शुरू करते हैं और देखते है कि बॉक्स के दर हमें क्या क्या मिलता है देख सकते हैं यह है Honor N स्मार्टफोन बहुत ही प्रीमियम किसम का लग रहा है ग्लास है पीछे की तरफ देखे किस तरीके से चमक रहा है फिलाल इसे मैं साइड में रख देता हूँ और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें इस हैं अटी कार्ट भी मिलता है और यहां पर आपको एक और केस है यह प्लास्टिक केस है तोड़ा सा हाड है और यह हैंसेट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा अगर आप चाहें तो इसका उप्योग कर सकते हैं यह है डेटा केबल यूस्पी तु माइक्रो यूस्पी कर दिखता है पीछे भी ग्लास है आगे भी ग्लास है और यह थोड़ा सा स्लिपरी भी है तो आप थोड़ा से एक्स्ट्रा ध्यान देना पड़ेगा 2.5 फाइडी कर्व ग्लास है पीछे भी और आगे भी इसके कारण यह हैंसेट है आपको एक बहुत प्रीमियम सा फील दे से सिमेट्रिकल लुक आपको मिलता है यहां पर आगे भी और पीछे भी ओवरॉल बिल्ट काडियादesting बहुत भल से संसे की ओन रॉड आप यहां पर यहां पर यहां पर भी दिया हुआ है एंसेट पकड़ने में काफी कमफरेबल है लाइट वेट है यह देखे यह है सिम ट्रे लेफ्ट हैं साइड पर उपर है से किंटरी मैक्रोफोन और राइट हैं साइड पर आपको मिलता है पाउर बटन और वॉल्म रॉकर नीचे की तरफ आपको स्पीकर आउट और जैसे ही आप इसे स्विच आउन कर देंगे तो सबसे पहले जो नजर है अपकी वो नॉच पर जाएगी यह देखिए इसका जो स्क्रीन है 5.8 इंचिस का है फुल एच्टी प्लास रेजिलुशन के साथ में आता है 2.5D कर्व ग्लाज भी है कलर रेप्रदक्शन बहुत ही बढ़िया है और यह स्क्रीन जो है यह काफी अच्छा लग रहा है और जो टस्ट रिस्पॉंस है वो भी काफी बढ़िया है अगर कुछ कारण वश आपको न है और यहां पर एक स्क्रीन रिजिलुशन का ऑप्शन है बाइंधी फॉल्ट एंथि प्लस है अगर आप चाहें तो स्मार्ट रिजिलुशन का ऑप्शन है तो यह जो सौफर है आ्टोमेटिकली डिसाड करेगा कि कोन सा रिजिलुशन ठटना है इससे बैटरी का जो प्रॉ अनलोक का भी option है यह देखिए अब मैं face unlock का उप्योग कर रहा हूं और बटन को प्रेस करते ही यह मेरा face को detect कर रहा है यह fingerprint से थोड़ा सा slow है इस पर 16 Megapixel का front camera है और notch के उपर camera के side में आप देख सकते हैं in call speaker इस प्रकार से दिया हुआ है इस handset पर किरीन 659 octa core processor का उप्योग किया गया है और यह देखिए यह है sim slot hybrid slot है मतलब कि आप 2 nano sim या फिर एक nano sim और एक micro sd card का उप्योग कर सकते हैं यह किरीन 659 processor जो है यह वोल्टी सपोर्ट करता है लेकिन एक ही sim slot पर काम करेगा रहा है जो android oreo based है 4 GB RAM है 64 GB internal storage space है और 9N में आपको मिलता है 3000 mAh की battery तो handset तो काफी अच्छा लग रहा है लेकिन इसका price क्या है यह मुझे नहीं पता क्योंकि जब मैंने यह video बनाया था तो बिल्कूल भी अंदाजा नहीं था लेकिन जब आप यह video देख रहे होंगे तो आपको पता चल गया होगा कि इसका price क्या है और वैसे भी इसका price है यह मैंने वीडियो के title में और वीडियो के description में दोनों ही जगा पर mention किया हुआ है तो price के हिसाब से आपको यह handset कैसा लगा इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइए comments के माधियम से अगर आपको यह video पसंद आया तो इसे like कीजिए share कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए और वो जो bell icon है उसे भी enable कर दीजिए और देखते रहिए